नमस्कार, जोहार। स्वागत है आप सभी का sankalpsesiddhi कार्यक्रम में। दोस्तों, इस कार्यक्रम के माध्यम से हम आपकी मुलाकात ऐसी पर्सनालिटी से करवाते हैं जिन्होंने अपने जीवन में एक संकल्प लिया था। उस संकल्प को पूरा करने के लिए उनके अंदर एक जुनून आया और उन्होंने उस कार्य को सिद्ध किया। आज इसी क्रम में हमने अपने स्टूडियो में आमंत्रित किया है human and heritage care foundation के फाउंडर श्री अमरदीप कौशल जी को। तो अमरदीप कौशल जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम में।
नमस्ते, जोहार। पहले तो आपको
अमरदीप जी, आपका ये स्टार्टअप करता क्या है, किस तरीके से ये सर्व करता है और क्या चीज़ें हैं आपके स्टार्टअप में, पहले तो आप हमें वो बताएँ।
जी, आ, जैसे हमारा सोशल, ये एक सोशल वेंचर है हमारा, human and heritage care foundation section eight company की तरह होती है जो नॉट फॉर प्रॉफिट है और इसकी फाइलिंग वगैरह जो होता है वो एज अ कंपनीज एक्ट के तहत ही होता है।
हम्म, हम्म, हम्म,
अंतर बस यही है कि हम लोग नॉट फॉर प्रॉफिट वेंचर है, मतलब हम लोग को प्रॉफिट करना नहीं है, हम समा, समाज के लिए कुछ करना है इसके तहत में। तो ये आइडिया मेरे को उस समय आया जब हमारा देश कोविड के समय जूझ रहा था, लॉकडाउन लगे हुए थे और हमें भी कुछ समझ में नहीं आता क्या क्या किया जाए। हमारे जितने लोग आ, जो इनोवेट कर रहे हैं उनका क्या होगा, जो हमारे आसपास के लोग हैं उनका क्या होगा, उनका रोजी रोटी का क्या होगा। उस समय मैं देश के दक्षिण भारत के हिस्से में बैठा हुआ था और जस्ट लॉकडाउन के पंद्रह दिन पहले मैं अपना जन्मभूमि झारखंड आया और यहाँ पर आके बस कुछ कर ही रहा था कि ये लॉकडाउन का ये सूचना मिला और उसके बाद तो फिर दो साल कैसे बीत गए मेरे को भी पता नहीं चला।
जी।
लेकिन इस दो इन दो सालों में बहुत कुछ सीखने को मिला और बहुत कुछ देखने को मिला, जिसके चलते मैं आगे एक आ, एक चीज़ मेरे को समझ में आ गई कि अगर समाज के लिए कुछ करना है तो समाज को से जुड़ के और समाज के साथ मिल के करना होगा। तो इसलिए मैंने सोचा कि चलो एक सोशल वेंचर जो समा, जो सामाजिक कार्य के लिए एक फाउंडेशन का सेटअप किया जाए, जिससे जितने भी लोग जो लोग इनोवेशन कर रहे हैं उनका भी ख्याल रखा जा सके, जो हमारे समाज के गरीब गुरबा लोग हैं उनका भी ख्याल रखा जा सके। इसमें हम लोग ह्यूमन राइट्स, मानव अधिकार जिसको बोला जाता है, उस, उस, उस पर हम लोग काम करते हैं। इनोवेशन जो स्टार्टअप का एक पार्ट है जिसके बारे में आज हम लोग बात करेंगे।
हम्म,
फिर हेरिटेज साइट डेवलपमेंट और रेस्टोरेशन, इसमें हम लोग क्या करते हैं, जैसे बहुत पुराने मंदिर हो गए चाहे महल हो गए, उनको
हम्म, हम्म,
रेस्टोरेशन करते हैं मतलब उनका जीर्णोद्धार करते हैं हम लोग। तो हमारा अपना कम से कम तीस हज़ार लोगों का मेंबर्स मेंबर्स हैं ऑल ओवर इंडिया में, जहाँ पर हम लोग क्राउड फंडिंग, जैसा हम लोग बोल सकते हैं डोनेशन के थ्रू
हम्म।
पैसा उगाही करते हैं और उससे वो काम करते हैं। एक हमारा हेरिटेज, हमारा जो इंडियन भारतीय संस्कृति में आज से आप दक्षिण भारत में आप का इतिहास पढ़ेंगे, जहाँ पर चोला, पांड्या, चेरास के जो राजा हुए हैं, विजयनगरा राज्य के जो राजे राजा हुए हैं, वो लोग एक कॉन्सेप्ट पे काम करते थे जिसको हम लोग टेंपल इकोनॉमी का नाम दिए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो टेंपल इकोनॉमी के तहत अगर आज के डेट में देखा जाए तो एक एक मंदिर, जैसे आप तिरुमला तिरुपति को देख लीजिए, एक मंदिर के चलते कम से कम पाँच से छः लाख आबादी उस पर आज डिपेंडेंट है। वहाँ पर केवल सरकारी नहीं, बट मतलब गैर सरकारी कंपनियाँ भी अपना जीवन यापन या रेवेन्यू जनरेट कर रही हैं। तो कहीं ना कहीं वो आइडिया मेरे क्लिक किया दिमाग में कि अगर हम यही चीज़ हमारे पूरे भारतवर्ष में करें तो जॉब का जो जनरेशन होगा वो भी ठीक ठाक हो जाएगा और प्लस जो हमारा इकोनॉमी का जो मेन मुद्दा है, जिस तरह का मान लीजिए कि स्लो डाउन का हो गया, चाहे इन्फ्लेशन डिफ्लेशन का हो गया, कहीं ना कहीं कुछ हद तक उसको हम लोग कंट्रोल कर पाएंगे। तो वो चीज़ दिमाग में था, तो इसीलिए हम लोग ने इस इस चीज़ को हमने अपने फाउंडेशन में डाला।
ह्यूमन राइट्स, इनोवेशन, हेरिटेज रिस्टोरेशन, इसके अलावा तीन एस्पेक्ट्स अभी तक हमने देखे आपके स्टार्टअप के।
जी। जी। जी जी।
इसके अलावा मेरे ख्याल से दो और एस्पेक्ट्स हैं, टोटल फाइव एस्पेक्ट्स हैं आपके स्टार्टअप के, तो वो दो और एस्पेक्ट्स क्या हैं वो भी आप हमें बताएं।
हम्म। हाँ जी, और एक और है जो हम लोग डिसेबिलिटी पे काम कर रहे हैं।
हम्म।
डिसेबिलिटी मतलब विकलांगता, जिसमें जिसके तहत आ, जितने भी आ, हमारे आ, भाई बहन हैं जो खेल में रुचि रखते हैं, जो विकलांग है शरीर शारीरिक रूप से, उनको टेक्नोलॉजी के माध्यम से उनको कैसे उनका अपलिफ्टमेंट मतलब उनका उद्धार किया जा सके, उनका उनका उनकी मदद पहुंचाया जा सके, वो काम हम लोग कर रहे हैं।
हम्म। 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 डिसेबल्ड लोगों के लिए।
डिसेबल लोग, हाँ, विकलांग लोगों के लिए।
हम्म।
तो जैसे मैंने कर, जब मैं कर्नाटका में था,
किस तरह की मदद आप उन्हें प्रोवाइड करते हैं उन विकलांग लोगों को टेक्नोलॉजी के माध्यम से?
जी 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 मैं बता मैं हाँ, बता रहे अभी हाल में ही आ, हमने डॉक्टर दीपा मलिक जी के साथ मेटावर्स प्लेटफॉर्म जो है, एक जो टेक्नोलॉजी है मेटावर्स टेक्नोलॉजी, उस पर हम लोगों ने आ, एक वॉक थ्रू करवाया था, जिसके चलते दीपा मलिक मैडम ने बोला कि ये बहुत अच्छी चीज़ें हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसमें कर इस इससे क्या होता है कि मान लीजिए कोई बंदा व्हील चेयर के सहारे पूरा ज़िंदगी काट रहा हो।
हम्म।
हमारा बस दिमाग में ध्येय में यही था कि इस 26 जनवरी के अवसर पे एक ऐसा programme किया जाए जो केवल उन लोगों का लिए किया जाए जो विकल जो विकलांग हो, पैर से विकलांग हो और उनको एक वाव फैक्टर दिया जाए कि मान लीजिए कि हमारा राष्ट्रीय गान जब बजता हो तो मेटावर्स के थ्रू वो अपना एक अपना जो इमोजी है उस उसके तहत वो खड़ा होके तिरंगे के सामने वो राष्ट्रगान के
हम्म। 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 ये हो कैसे पाया? आपने मेटावर्स के थ्रू उनकी अ, मदद करी, ये कैसे मदद कर पाए आप उनकी?
ये टेक्नोलॉजी ऐसा है, ये टेक्नोलॉजी ये ये टेक्नोलॉजी ही ऐसा है कि इसमें आप मान लीजिए अगर आप बैठे हैं तो उसमें आप वर्चुअली कनेक्ट कर पाएँगे लोगों को।
हम्म।
आप एक आपका खुद का एक आपका खुद खुद का अवतार आप बना सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं और डिजिटल मोड पे आप आ, उस स्पेस में जा सकते हैं और वो टच और फील आपको लगेगा कि हाँ आसपास का ही माहौल जैसा है, तो वो चीज़ वो उसमें हो जाती है।
हम्म। जी, जी। हम्म, हम्म। हम्म। मतलब अ, जैसे आप अ, अगर अभी सामने बैठे हैं तो कोई भी आपके सामने डिजिटल मोड में, डिजिटल अवतार में आकर मेटावर्स के थ्रू बात कर सकता है।
जी। जी जी, जैसे मान लीजिए हम और आप अभी जी हम इसे हम और आप बात कर रहे हैं, मान लीजिए डॉक्टर दीपा मलिक वहाँ बैठी हैं सामने, वो चाहती है स्टेज पे आना, तो वो वर्चुअली आ सकती है इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से, हमारे साथ बात कर सकती है, हमारे साथ खड़ा होके वॉक थ्रू कर सकती है, तो हमारा अवतार बन सकता है।
बहुत अ, शानदार चीज़ है। हम्म, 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 हम्म।
ये बहुत अच्छी चीज़ है और कहीं ना कहीं ये आगे जाके और भी बढ़ेगा।
अवतार का कंसेप्ट बताइए कि अवतार का कंसेप्ट क्या है?
देखिए उसमें क्या होता है कि मान लीजिए मैं एक स्टूडेंट हूँ,
हम्म,
मुझे एक हाई प्रोफाइल लॉयर होने का मेरा सपना है, है तो स्टूडेंट अभी लॉयर बनने में समय लगेगा, लेकिन वो वो उसका जो वो लॉयर का जो अवतार वो पहले से फीड इन किया रहता है उस प्लेटफॉर्म पे, जिसके जिससे आप अपने आप को उस लुक में देख सकते हैं उस समय।
हम्म, हम्म, जी।
तो वो फीलिंग वो फीलिंग आपको ये प्लेटफॉर्म और ये टेक्नोलॉजी से ही मिल सकती है।
हम्म। तो क्या हम लोग वर्चुअल टच और फील भी कर सकते हैं?
हाँ जी,
ओके।
नेटवर्किंग भी हो सकती है। विदेश में लोगों विदेश में लोग इसका यूज़ कर रहे हैं और इंडिया में भी अब शुरू हो गया है। बहुत सारे स्टार्टअप्स हैं जो हमारे झारखंड के, जो गेमिंग सेगमेंट में ही मेटावर्स का यूज़ केस बना रहे हैं। कुछ कुछ तो नेक्स्ट अगले चरण में इस टेक्नोलॉजी के माध्यम से बहुत बड़ी प्रोजेक्ट में भी काम कर रहे हैं सब।
हम्म, हम्म।
और जो अभी खुलासा करना मैं ठीक नहीं समझता हूँ, ये मंच अभी बहुत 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 जल्दी होगा कुछ बोलना, लेकिन आने वाले दिनों में हम लोग उसका आ, कुछ ना कुछ रूपांतरण देखने को मिलेगा।
हम लोग अगर देखें स्टार्टअप्स को लेकर तो स्टार्टअप्स में आ, स्टार्टअप्स को आप हेल्प कर रहे हैं उनको इनोवेट करने में, उनके इनोवेशन और आगे अ, उनको बढ़ाने में आप हेल्प कर रहे हैं, तो उनके इनोवेशन में आप किस तरीके से हेल्प कर पा रहे हैं, जो कि आपके एक स्टार्टअप का एक एस्पेक्ट है?
जी। जी, देखिए हमारा जो फाउंडेशन है क्या करता है स्टार्टअप्स के लिए, जैसे हम झारखंड में आज के डेट में कम से कम नहीं भी तो सौ से डेढ़ सौ के आसपास स्टार्टअप्स होंगे जो रियल इश्यूज़ पे काम कर रहे हैं, मतलब जीवन के रोज़मर्रा के जो इश्यूज़ होते हैं उस पर फोकस करके काम कर रहे हैं।
हम्म हम्म
तो उन कुछ कुछ स्टार्टअप्स के के पास हर एक तरह का फैसिलिटी होता नहीं है।
हम्म
उनको मेंटर चाहिए होता है जो मतलब उनको गाइड करने वाला, एक मतलब गार्जियन जैसा, एक एक गुरु जैसा, एक शिक्षक का।
जी बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म
तो वो चीज़ की कमी थी, तो उसका कमी हम लोग कहीं ना कहीं पूरा कर रहे हैं। और एक स्टार्टअप को चलाने के लिए, एक बिजनेस को चलाने के लिए आपको फंड का यानी धन का ज़रूरत पड़ता है।
हम्म।
तो उस धन उस धन का ज़रूरत को पूरा करने के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं कि बाहर से जो हमारे इन्वेस्टर्स हैं, जो पैसा लगाते हैं निवेशक, उनको हम लोग एंटरटेन कर रहे हैं, उनको इनवाइट करते हैं। एक क्लोज फोरम में हम लोग एक्टिविटी करते हैं।
कहाँ कहाँ से इन्वेस्टर्स आपके इनवाइट हो पा रहे हैं?
जी, हमारे पूरे भारतवर्ष से पहले हम लोग ने किसी भी शहर को छोड़ा नहीं है। अगले वीक हम लोग एक छोटा सा एक्टिविटी कर रहे हैं झारखंड स्टार्टअप्स के लिए, ऑफलाइन वर्चुअल मोड पे कर रहे हैं, जहाँ पर हमारे एक कोलकाता से ही एक वीसी फर्म के एमडी हैं, वो ऑन बोर्ड हो रहे हैं।
हम्म हम्म
उनका बैकग्राउंड भी बहुत अच्छा है, हम लोग वेरिफिकेशन करके देखें कि हाँ इनको बुलाना चाहिए या नहीं बुलाना, ये भी हम लोग वेरिफिकेशन करने के बाद डिसीजन लिए कि हाँ ये लोग इनको लाना चाहिए और ये लोग ये हमारे स्टार्टअप्स के लिए फ़ायदेमंद होगा जो हमारे झारखंड में है।
हम्म हम्म
तो ये सब चीज़ें हैं जो हम लोग कर रहे हैं। प्लस और भी बहुत कुछ है जो इसे मान लीजिए कि हमारे यहाँ जो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं, बहुत सारे सी एस ऐसे हैं जो आपका वैल्यूएशन सीट वगैरह में भी काम नहीं कर पा रहे, क्योंकि आज भी झारखंड झारखंड में स्टार्टअप कल्चर।
अमरदीप जी, एक बात बताइए कि झारखंड में हम देखते हैं कि साइबर सिक्योरिटी की बात हो रही है, साइ झारखंड में हम साइबर सिक्योरिटी के फील्ड में लोगों को देख रहे हैं उन्नति करते हुए, लेकिन इसी बीच कहीं ना कहीं हम ये भी देखते हैं कि साइबर क्राइम भी आगे बढ़ रहा है।
हाँ जी। हाँ,
अब साइबर क्राइम की जहाँ तक बात आती है तो अनएथिकल हैकर्स अपनी पहचान छोड़ने में कहीं पे भी कमी नहीं दिखाते हैं, तो उसमें आप कैसे हेल्प कर पाते हैं उन अनएथिकल हैकर्स को एथिकल हैकिंग के फॉर्म में लाने के लिए, उन अनएथिकल हैकर्स को एथिकल हैकर्स के फॉर्म में बनाने के लिए आपका स्टार्टअप किस तरीके से वो हेल्प कर पा रहा है?
ये आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। इसमें इस आ, इस दिशा में हम लोग क्या कर रहे हैं कि एक हम लोग ने टीम बनाई है जो झारखंड को एआई और साइबर सिक्योरिटी के स्पेस में आगे लाना चाह रही है, एक हब बनाना चाह रही है झारखंड को। हम जानते हैं कि हमारा झार, हमारे झारखंड का नाम कुछ दिनों से कुछ गलत तत्वों द्वारा इस तरह से बदनाम किया जा रहा है कि यहाँ पर हैकिंग हो, हैकर्स के जो हमारे हैकर्स है वो गलत काम कर रहे हैं, तो उनको मुख्य धारा में जोड़कर, उनको सही दिशा दिखाकर कि हाँ आप समाज के लिए, देश के लिए कुछ अच्छा कर सकते हैं, आप गलत ना करें। तो उसके लिए हम लोग एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार कर रहे हैं जो हम लोग सरकार को बहुत जल्द देने वाले हैं। और कहीं ना कहीं हमको लगता है अगर उस पर काम होती है तो हम लोग जॉब भी जनरेट कर पाएंगे और झारखंड को एक एआई और साइबर साइबर, साइबर सिक्योरिटी का हब भी बना पाएंगे।
झारखंड सरकार ने ऐसी कोई प्रोजेक्ट आपसे मांगी है या फिर किस तरह से आ, मतलब आपकी स्टार्टअप किस तरीके से हेल्प कर पा रही है उसमें?
हम लोग ने जी, तो हम लोग दो, 2018 में
क्योंकि साइबर क्राइम्स तो झारखंड सरकार भी रोकने में लगी हुई है, बट आज आपकी जो है स्टार्टअप वो कैसे इसमें मतलब वैल्यू एड ऑन कर पा रही है, जो मिसिंग फील्ड्स को भर पा रहा है?
असमर्थ थे। हाँ जी, तो इसमें हम बोलना चाहेंगे कि हमारे पास जो रिसोर्सेज हैं, जो रिसर्चर रिसर्चर्स हैं, वो इस पे बहुत दिनों से काम कर रहे थे। और जो हमारे जो दो रिसर्चर हैं, एक तो हमारे आईआईटी कानपुर के पीएचडी होल्डर हैं और एक दूसरे हैं पेकिंग यूनिवर्सिटी के हैं, जो पहले ही इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस में एज ए रिसर्चर काम कर चुके हैं।
हम्म हम्म
और लास्ट में लास्ट वेंचर जो था वो, वो जो असाइनमेंट था उनका, वो पॉलिश इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस के साथ में था एज ए रिसर्चर।
हम्म
तो वो लोग हाँ जी हाँ, तो वो वो लोग एक स्केलेटन तैयार कर रहे हैं, फ्रेम फ्रेमवर्क तैयार कर रहे हैं जिसमें कि क्या-क्या एलिमेंट्स डाला जाए इस प्रोजेक्ट में, क्या-क्या होना चाहिए, कैसे-कैसे लोगों को होना चाहिए और उनके उनको कैसे मुख्य धारा में लाया जाए।
वो कैसे ऐड ऑन कर रहे हैं, किस तरीके से हेल्प कर रहे हैं इस चीज़ में? हम्म हम्म हम्म
जो लोग ऐसा ये बदमाशी कर रहे हैं, जैसे हैकिंग कर रहे हैं, जो इलीगल काम कर रहे हैं, उनको अच्छे मुख्य धारा में कैसे लाया जाए, उनको कैसे प्रोत्साहन दिया जाए, वो सारा कुछ।
हम्म मतलब ये किस तरीके से हो पा रहा है, कैसे वो कर पा रहे हैं इन चीज़ों को, क्योंकि इन चीज़ों को कर पाना आसान तो नहीं है, तो कैसे वो कर पा रहे हैं?
आसान तो नहीं है, आसान नहीं है। हाँ, ये आसान तो नहीं है, लेकिन हमारी एक जो पहल है उस ओर कि पहले तो हमारा जो डॉक्यूमेंट्स है वो पहले हम लोग तैयार कर रहे हैं कि बेसिक डॉक्यूमेंटेशन जो होता है उस पर हम लोग काम कर रहे हैं कि क्या क्या एलिमेंट्स इसमें चाहिए होगा।
जी। हम्म हम्म हम्म
चीज़ तो है बहुत बड़ा करने के लिए, लेकिन क्या क्या चाहिए होगा, किस किस कम जो जो इसमें बहुत सारी कंपनियां हैं जो ऑलरेडी इन्वेस्ट कर चुकी हैं साइबर सिक्योरिटी में, बड़ी कंपनियां हैं जो ऑलरेडी हर एक साल उनका बजट भी बहुत ज़्यादा होता है। लेकिन ये हो और उनके साथ हमारी कुछ कुछ लोगों से बात भी हुई है, तो उन्होंने बोला कि आप आप आगे बढ़िए, हम लोग जो भी मदद होगा हम लोग करेंगे। तो उसको लेके बस हम लोग प्रोजेक्ट रिपोर्ट ही तैयार कर रहे हैं। वो जब एक तैयार हो जाएगा खाका तो हम लोग सरकार को देंगे और उस पर बातें पहले करेंगे, उसके बाद वहाँ के जो जितने भी अधिकारी हैं उनसे भी हमारी बातें होंगी कि भाई हमने आपको दे दिया प्रोजेक्ट, अब इसमें बताइए कि आप लोग से क्या मदद मिल सकता है, है कि ये बहुत बड़ी चीज़ है, अकेले का काम नहीं है, इसमें पूरे समाज को सामने आना होगा, समाज को इन्वॉल्व करना पड़ेगा।
जी जी बिल्कुल।
यहाँ तक पर जी।
ह्यूमन राइट्स की अगर हम बात करें तो ह्यूमन राइट्स में भी आपका स्टार्टअप एक अहम रोल प्ले कर रहा है, तो वो कैसे हो पा रहा है वो हमें बताएँ।
जी जी जी। देखिए, अभी मानव अधिकार को लेकर देखा जाए, देखिए, जी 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 कुछ कुछ अ, हमारे पास ड्यूरिंग जो हमारे जब कोविड हुआ था, लॉकडाउन हुआ था, तो वहाँ पर अ, हमारे आसपास के गाँव में अ, हम लोग ने देखा कि अ, जो गरीब गुरबा लोग हैं उनको उनके पास ना खाने को ठीक से खा, भोजन मिल पा रहा था, ना उनको पास रहने का मकान था, ना उनके पास बहुत सारे गांव तो ऐसे थे, आज भी ऐसे हैं झारखंड में जहाँ पर रोड नहीं है, बिजली नहीं है, पानी का भी व्यवस्था ठीक नहीं है।
डायरेक्टली कैसे इन्वॉल्व है या इनडायरेक्टली कैसे इन्वॉल्व है, जिस तरह से भी आपका इन्वॉल्वमेंट है। हम्म,
तो मैंने सोचा यार ये तो बहुत ये बहुत बड़ा इशू है।
हम्म।
और झारखंड जो जिसको मतलब देखा जाए तो प्रकृति ने इतना दिया है, कुछ कहने के नहीं, लेकिन हमारे आज भी हमारे जो स्टेट हैं वो पिछड़े हैं। क्यों पिछड़ा है भाई? क्योंकि हमारे जो प्रतिनिधि हैं वो अगर ढंग से काम करे तो हमको लगता है ये सारा इश्यूज ख़त्म हो जाएगा। है छोटा छोटा चीज़। अभी हमारे अब हम जहाँ से मैं आता हूँ वहाँ पर एक ऐसा गांव है जो आज़ादी के बाद आज भी वहाँ पर रोड नहीं बना है।
ह्यूमन राइट्स कैसे उसमें सर्व कर पा रहे हैं?
हाँ हाँ, तो उसमें देखिए, उसमें क्या है कि हर एक इंसान का हक होता है अच्छा लाइफस्टाइल, अच्छा खाना, अच्छा पहनना, अच्छा रोड, ये सब उसके अंदर आता है। तो उसका हम आवाज़ बन रहे हैं उनके।
आपकी स्टार्टअप इन सब चीज़ों में सपोर्ट कर रही है, किस तरीके से सपोर्ट कर पा रही है?
जी जी, हम लोग उनकी उनके दुख तकलीफ़ों को सरकार के सामने मीडिया के माध्यम से रख रहे हैं। कभी-कभी हम लोग को रिट पिटीशन भी फाइल करना पड़ता है तो वो भी करते हैं ताकि उन लोगों को अपना हक मिल सके। कुछ पिछले साल ही एक, आप लोग जानते होंगे, हमारे झारखंड के 19 लेबर्स जो श्रीलंका में फंस गए थे, उनको भी रिकवर कराने में हमारा फाउंडेशन आगे आया था। हमारे जो हम हम लोग ने सोशल मीडिया के माध्यम से, ट्वीट के माध्यम से वहाँ के श्रीलंका के एम्बेसी को और हमारे माननीय केंद्रीय राज्य मंत्री श्री राजकुमार सिंह राजन सर को हम लोगों ने वहाँ तक अपनी बात रखी कि सर हेल्प किया जाए। हमारे ट्वीट पे ही संज्ञान मिला, तो सोशल मीडिया का भी इसमें हम लोग यूज़ कर रहे हैं। टेक्नोलॉजी का यूज़ हमेशा हम लोग करते हैं फॉर सोशल गुड, यानी समाज के लिए।
अच्छा सर, क्या ये चीज़ें स्टार्टअप इकोसिस्टम में आती हैं और अगर अ, किस तरीके से आप अपनी स्टार्टअप स्टार्टअप इकोसिस्टम में इन चीज़ों को समाहित कर पा रहे हैं?
देखिए, हमारा जो है सोशल वेंचर है और इंडिया में बहुत कम ऐसे इंक्यूबेशन सेंटर्स हैं जहाँ पर सोशल वेंचर्स को इंक्यूबेट किया जाता है। उसमें एक I am Bangalore में होता है, N S R C L करके है नाम उसका, आप उसको देख सकते हैं, जहाँ पर जितने भी सोशल एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको इंक्यूबेट किया जाता है। और रही बात हम लोग आखिरकार एक सामाजिक मनुष्य हैं, है ना, मनुष्य जो है समाज, सामाजिक जानवर बोलते हैं हम लोग, हाँ, तो कहीं ना कहीं समाज से जुड़े होने के कारण हम लोग को अंत में समाज को ही देना है। तो हम लोग समाज से बाहर नहीं हैं। हम लोग कुछ भी कर ले, कोई भी स्टार्टअप कर ले, चाहे कुछ भी कर ले, हम लोग समाज को ही सर्व करना है आगे चल के। चाहे हम एक प्रोडक्ट बना ले या कुछ सर्विस क्रिएट कर ले या कुछ भी, वो हम लोग एक हमारे जो जो लोग हमारे आसपास के लोग हैं वो वही लोग वही लोग खरीदेंगे। वो चाहे वो हो सकता है वो कंपनी का सीईओ हो या एक छोटा सा आदमी हो जो बगल आपके बगल में रहता हो।
स्टार्टअप इकोसिस्टम को आप किस तरीके से देखते हैं और इन सारी चीज़ों को, इन सारी एस्पेक्ट्स की जिन जिनकी अभी आपने बातें करी, इन सारी एस्पेक्ट्स को आप अपने स्टार्टअप इकोसिस्टम में कैसे समाहित करते हैं?
जी।
स्टार्टअप इकोसिस्टम के बारे में आप क्या समझ रहे हैं या क्या देखते हैं?
देखिए, अभी जहाँ तक झारखंड के बारे में आ, मेरा आ, जो आइडिया है कि देखिए यहाँ पर कमी किसी चीज़ की नहीं है। हमारे पास अच्छे लोग हैं जो अच्छे अच्छे आइडियाज़ पे काम कर रहे हैं और उनको बस थोड़ा सपोर्ट हमारी सरकार के तरफ से मिल जाए तो बहुत आगे निकल के जाएंगे ये लोग। और कहीं ना कहीं उस पर हम भी काम कर रहे हैं, उनकी बातों को मीडिया के माध्यम से, पत्राचार के माध्यम से हम लोग रख रहे हैं उनके सामने कि सर आप इस पे काम करिए, इससे पहले कि लोग यहाँ से पलायन करना शुरू कर दे, कहीं दूसरों जगह, दूसरे शहर में जाके बस जाए और वहाँ से अपना स्टार्टअप शुरू कर दे, क्योंकि वहाँ पर उनको इंफ्रास्ट्रक्चर मिल रहा है। आपको एक उदाहरण के लिए मैं बता दूं, ऐसे रांची में बहुत सारे ऐसे फाउंडर्स हैं जो रांची के हैं, जो झारखंड के हैं, आसपास के एरिया के, जो बाहर जाके शहरों में अपना नाम और अपना लोहा मनवा चुके हैं। मैं बार बार एक नाम लेना चाहता हूँ, हमारे जो मीशो के सीटीओ हैं बर्नवाल जी, को फाउंडर, आज देख लीजिए बैंगलोर में गए।
ये बात की जाए तो पूरी दुनिया में ये चीज़ हो रही है, लेकिन झारखंड में आप इसको कैसे स्टैब्लिश कर पा रहे हैं?
हाँ। हाँ, अब देखिए झारखंड में कैसे करना है, ये बहुत इंटरेस्टिंग आपने सवाल पूछा है। तो इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, जो लोग बड़ा नाम कमा चुके हैं, जो इसी मिट्टी के बने हैं, यही मिट्टी से निकले हैं, इस झारखंड की धरती से निकले हैं, उन तक हम पहुंच रहे हैं, उनको बोल रहे हैं कि भाई आपने बहुत नाम कमा लिया, पैसा कमा लिया, अब बारी है अपने जहाँ से आप बिलोंग करते हो, जहाँ से आप आते हो, उस मिट्टी को देने का। आप साथ में आइए, साथ में मिलके कुछ यहाँ अपने राज्य के लिए कुछ करते हैं, यहाँ के लोगों के साथ मिलके कुछ करते हैं।
क्या क्या प्रोडक्ट्स आप इनको दे पाते हैं झारखंड में?
देखिए प्रोडक्ट्स नहीं, हम इसको सर्विस बोलेंगे।
हम्म हम्म।
अभी तो प्रोडक्ट पर हम लोग जा नहीं रहे हैं, हम लोग सर्विस सर्विस ओरिएंटेड ही है, सर्विस पे ही फोकस ज़्यादा कर रहे हैं हम लोग, ध्यान सर्विस पे ही है। तो इनको बस यही है कि आप उनको हम लोग न्योता देते हैं कि आप आइए, इंटरेक्ट हम हमारे स्टार्टअप से बात करिए, देखिए क्या हो सकता है उनके साथ में, आप लोग क्या कर सकते हैं।
क्या ये चीज़ मात्र सिर्फ न्योता देने से या इनविटेशन देने से हो जाती है या कुछ और एफर्ट भी आप लगाते हैं इस चीज़ के लिए?
सर इसमें देखा जाए तो केवल न्योता देना ही एक बड़ी बात होती, मतलब बात होती तो बात अलग था, लेकिन हमारे जो पर्सनल कॉन्टैक्ट्स हैं, जो हमारे जो लोग जिनको हम जान रहे हैं पिछले दस साल से, बारह साल, पंद्रह साल से, जो हमारे करीबी हैं, पहले तो हम वहाँ से शुरुआत करते हैं। जो हमारा बात मानते हैं, जो हमारी बात सुनते हैं, हम पहले उनसे ही शुरुआत करते हैं। हमारे जो बड़े बड़े लोग हैं उनको, उन तक पहुँचने के लिए समय लगता है, तो उनको हम बाद में रीच आउट करते हैं। जो पहले लोग, जो पहले जो जो फल पहले नीचे झुका हुआ है और जो जो हाथ से तोड़ा जा सकता है, पहले उसको हम लोग पिक करते हैं, उसको उसको लेते हैं, उसको फिर उस पर काम करते हैं हम लोग।
आप इस इकोसिस्टम को किस तरीके से देखते हैं? जो आपका इकोसिस्टम है, स्टा-, आपके स्टार्टअप का जो इकोसिस्टम है, उसको आप किस तरीके से देख रहे हैं फिलहाल?
देखिए, अभी जहाँ तक हमारे राज्य की बात है स्टार्टअप इकोसिस्टम का, अगर पूरा ऑल ओवर इंडिया का देखा जाए, पूरे भारतवर्ष का देखा जाए, तो कहीं ना कहीं हम लोग विश्व में अपना लोहा मनवा चुके हैं स्टार्टअप इनोवेशंस इसको लेके।
कैसे?
आप देख लीजिए, बड़ी बड़ी कंपनियां निकली हैं हमारे देश से, जो ओयो हो गया, पेटीएम हो गया, जोमेटो हो गया, ये बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जिन्होंने
हम्म, हम्म, हम्म। आपका स्टार्टअप उसमें कैसे रोल प्ले कर पाया है?
इसमें देखिए हम लोग क्या करते हैं कि साल में एक बार एक या दो बार इनके साथ हम लोग बैठक करते हैं, मंथन करते हैं, चिंतन करते हैं कि क्या और वैल्यू ऐड किया जाए हमारे समाज में, और कैसे बाकी जो लोग एंटरप्रेन्योरशिप या स्टार्टअप करना चाह रहे हैं उनको कैसे हेल्प किया जाए। तो ये सब हम लोग साल में एक या दो बार हम लोग बैठक करते हैं वहाँ, और उसके बाद हम लोग अपना रोड मैप तैयार करते हैं कि भाई कोई एक राज्य को पकड़ पकड़ लेते हैं, उस पर काम करते हैं। तो पिछले साल हमारे हमारा जो चिंतन मंथन कार्यक्रम हुआ था दिल्ली में, तो उस पर हम लोग मैंने बात रखी कि भाई झारखंड में आज तक कुछ काम हुआ नहीं है, झारखंड में को चाहिए थोड़ा सा हेल्प सपोर्ट चाहिए, तो हम लोग क्या कर सकते हैं उस पर हम लोग बात करें।
आपके स्टार्टअप की बात अगर हम लोग देखें तो हेरिटेज साइट रिस्टोरेशन की हमने बात सुनी थी, उस हेरिटेज साइट रिस्टोरेशन में कैसे आपका स्टार्टअप एक अहम रोल प्ले कर रहा है, इसके बारे में आप हमें बताएं।
जी हाँ जी, बता हमारा एक प्लेटफॉर्म है जिसका हम हम भी उसका उस उस, उस कमेटी का हम हिस्सा है और हमारा फाउंडेशन भी सपोर्ट करता है।
हम्म,
इसमें रिक्लेम टेम्पल्स करके एक प्लेटफॉर्म हम लोगों ने क्रिएट किया था, जिसके तहत अभी केरल में कम से साउथ इंडिया में देखा जाए तो बहुत सारे पुराने पुराने मंदिर हैं जो जिसका जीर्णोद्धार करना शुरू किया है हम लोगों ने।
हम्म, हम्म,
तो केरल में हम लोगों ने शुरू किया वहाँ।
कैसे ये जीर्णोद्धार पॉसिबल हो पा रहा है
हाँ देखिए, हमारे जो नेट हमारे जो ग्रुप में कम से कम
और ये कैसे स्टार्टअप हो पा रहा है?
एग्जैक्टली ये बहुत बड़ा ये ये जो ये जो पूरा जो जर्नी था वो बहुत हमारे लिए आसान नहीं रहा था।
कैसे मतलब ये स्टार्टअप है? हम्म,
आज हमारे पास कम से कम तीस हज़ार लोग हैं जो
हम्म,
खुद पे हैं, जो नौकरी करते हैं या कोई बिजनेस करते हैं, इसके साथ जुड़े हुए हैं।
हम्म हम्म ओके।
हम लोग हर एक प्रोजेक्ट स्पेसिफिक हम लोग क्राउड फंडिंग करते हैं, मतलब हम लोग डोनेशन के थ्रू, चंदा के थ्रू पैसा उगाही करते हैं।
अमरदीप कौशल जी, आप हमारे कार्यक्रम में आए और आपने हमारे दर्शकों को इतनी विशेष जानकारियाँ दी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आभार।
जी धन्यवाद।
अगले कार्यक्रम में आपसे फिर मुलाकात होगी किसी ऐसे ही नई पर्सनालिटी के साथ में। तब तक के लिए हमें और हमारी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार, जोहार।
जोहार।